नमस्कार, आप देख रहे हैं Parmarth Awaz, खबर मधेपुरा से। तेज तरार युवा राजद नेत्री एवं समाजसेवी रागिनी रानी यादव ने मधेपुरा के साहूगढ़ स्थित निज आवास पर बिहार में पिछले दिन पेश किए गए बजट को लेकर प्रेस वार्ता का आयोजन किया। समाजसेवी रागिनी रानी यादव ने बजट को निराधार बताते हुए कहा कि बजट में ना तो सरकार गरीब के लिए ध्यान रखी है और ना तो बेरोजगार युवाओं के लिए, ना तो स्वास्थ्य व्यवस्था के लिए। रागिनी रानी यादव ने सत्ता पक्ष पर तंज कसते हुए क्या कुछ कहा, आइए देखते हैं।
पहले आप अपना परिचय दें।
हाँ मैं रागिनी रानी यादव समाज सेवी एवं राष्ट्रीय जनता दल नेत्री।
कल वित्त मंत्री ने बिहार पे बजट पेश किया, वित्त बजट पेश किया, इसमें क्या कहना है आपका?
हाँ ये जो बजट है बिल्कुल ही निराधार बजट है। ये जो बेरोज़गार लोग हैं, जो किसान हैं, जो महिलाएँ हैं, बिल्कुल उसके और जो गरीब तबके के लोग हैं, किसी के हित में ये बज, बजट नहीं है। कोई इसका ठोस कोई बात कही ही नहीं गई है इस बजट में, इसलिए ये बजट बिल्कुल निराधार है। अगर हम इस पढ़ाई के लिए अगर लिया जाए तो पढ़ाई में भी ये बजट कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ दिया गया है। रोज़गार की तो खैर बात ही छोड़ दिया जाए, अगर 19 लाख अ, सरकार जो रोज़गार की बातें कर रही है, अभी तक तो ना 19 लोगों को नौकरियाँ मिली है। और दूसरी जो बात है, जो अगर रोज़गार की बात करें तो अभी जैसे उद्योग के लिए जो अभी जो हमारे बैजनाथपुर में अभी जो कागज़ की मिलें हैं, अगर इसको अगर शुरू कर दिया जाता तो शायद हज़ारों लोगों को रोज़गार मिलता। लेकिन जब युवाएँ जाते हैं रोज़गार लेने के लिए, सरकार से जब मांगती है रोज़गार, तो क्या करती है सरकार, उस पर लाठियाँ बरसाती है। और अभी जो इस हमारे इस मधेपुरा में जो मेडिकल कॉलेज है, जो कोरोना का मशीन तो है लेकिन डॉक्टर्स नहीं है। तो अगर देखा जाए तो किसी भी तरह से इस बजट में उसकी चर्चा नहीं की गई है। दूसरी बात है, जो बंद चीनी मिल है, न तो उसको उठाया गया है इस बजट में। इसलिए ये बजट तो बिल्कुल ही बिहार की की जो दशा है, एक तो खराब है ही, और भी खराब करने पर सरकार तुली हुई है। तो ये बिल्कुल ही निराधार बजट है। और जितना भी अगर इसको गिनाया जाए तो बिल्कुल ही मतलब इस पर बहुत ध्यान देने की बात है कि ये बजट आखिर वो सरकार चाहती क्या है। क्या बिहार का विकास नहीं हो? क्या बिहार इस भारत में एक अच्छे से राज स्टेट के नाम से जाना जाए? सरकार बिल्कुल ही नहीं चाहती है कि बिहार लोग अगर कहीं जाए तो बिहार के लोग सर उठा के बात कर सके कि हम भी बिहार के हैं, हमारे बिहार में भी ऐसा डेवलप हुआ है जहाँ महिलाएँ, जहाँ मैं महिला हूँ इसलिए महिलाओं को मैं देखती हूँ कहीं सुरक्षित नहीं है। महिलाएँ भी क्या करें, सुरक्षित नहीं है। अभी जो मुरलीगंज में जो जो उसके माता पिता गए, मुख्यमंत्री जी के पास गए, उप मुख्यमंत्री जी के पास गए, नहीं कोई कुछ भी नहीं। उसके बाद पता नहीं उस बच्ची का ही अपहरण हो गया है। तो कैसे बोले कि हम बिहार के, हम भी हम भी चाहते हैं कि हम भी गर्व से कह सके, लेकिन जो बजट है, जो सरकार की जो नीतियाँ हैं, उसमें तो लगता ही नहीं है कि हम कह सके कि हम बिहार के लिए कोई गर्व वाली कोई बात हो रही है। इसलिए बजट तो बिल्कुल ही निराधार है। अगर इसको शॉर्ट शब्दों में अगर बोला जाए तो ये सिर्फ इतना बोल सकते हैं, अगर बोला जाए पढ़ाई, दवाई, सिंचाई, किसी पर भी ये जिससे आम जनता प्रभावित होती है, वो वो सब कोई बात ही नहीं इस बजट में है। और सरकार, आप देखिए ये साहुगढ़ जो है ये बहुत बड़ी बस्ती है। आप घर घर जाके पूछिए, जो सरकार जो करोड़ों रुपये लगाई है जल नल योजना पे, आप ही जाके पूछिए क्या वो पानी सप्लाई हो रहा है घर में वहाँ पर, तो फिर आपको लगेगा। आप लोग इस इस चीज़ को देखिए तो ये बजट बिल्कुल निराधार है।
आप समाज सेवा से जुड़े हुए हैं, क्या कुछ कर रही हैं इस क्षेत्र में?
हाँ, अभी मैं एक साल से अभी यहाँ पर साहुगढ़ में आके, जैसे मैं बच्चों के लिए उनकी शिक्षाओं पर, जैसे बच्चे स्कूल जाते हैं, एक तो स्कूल का ऐसा माहौल है कि अगर मैं बच्चों से पूछती हूँ, किसी इंग्लिश में एक बार मैं पढ़ाई करवा रही थी और जब मैं उससे पूछी कि इसका मीनिंग्स क्या होता है, बच्चे बताए बताते हैं मुझे नहीं पता है। तो मुझे इतना ये इतना दुख हुआ कि मैं शहर में अब मुझे नहीं रहना है, मुझे गांव में रहना है। मुझे ये बच्चे क्या हैं, ये देश के भविष्य हैं, अगर ये नहीं आगे बढ़ेंगे तो मुझसे जितना हो सकेगा मैं वो कोशिश करूँगी और मैं वो कर रही हूँ। बच्चों के पहले शिक्षाओं पर ज़्यादा ध्यान दे रही हूँ ताकि बच्चे को लगे, और मैं देख रही हूँ थोड़ा परिवर्तन हो रहा है बच्चों में। और जो महिलाएं हैं, अभी मैं महिलाओं से जब मिलती हूँ तो महिलाओं के पास है ही नहीं, वो रो रही है, तो उनके लिए मैं चाहती हूँ कि कुछ सिलाई मशीन हो जाए, कुछ ऐसा हो जाए, कुछ रोजगार का कुछ ऐसा हो जाए जो वो करे। लेकिन ये सब जागरूक करने के लिए, महिलाओं को, बच्चों को जागरूक करने के लिए मैं समाज की सेवा कर रही हूँ और जहाँ तक हो सकता है वो करती रहूँगी। और इसमें सभी का साथ चाहिए। हमारे जो सदर विधायक एमएलए प्रोफेसर चंद्रशेखर भैया हैं, वो तो अच्छा कार्य कर रहे हैं और बस वो कार्य कर रहे हैं, उनका साथ देने के लिए महिलाओं के साथ मिलकर काम करना कर रही हूँ।
समाज सेवा से जो आप जुड़े हुए हैं तो इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से?
हाँ, इसकी प्रेरणा जब मैं अपने इस वैसे तो मैं बचपन से ही जब मैं आपको बता, जैसे बता देना चाहती हूँ कि जब मैं टेंथ में पढ़ाई करती थी तो जो आदरणीय लालू प्रसाद जी हैं, जब मैं देखती थी कि लोगों के मुँह में आवाज़ नहीं है और उनके आवाज़ों को को देने का काम किए, मैं तो देखी हूँ अपनी आँखों से, लोग बोल नहीं, महिलाएँ तो क्या, वो तो दूर की बात है, पुरुष नहीं बोलते थे, गरीब तबके के लोग नहीं बोलते थे। और उस समय लगता था नहीं हमको आगे आना है, तो उस समय था कि हमको अपनी पढ़ाई भी करनी है, उस समय मैं आ नहीं सकती थी, लेकिन अंदर से ही आवाज़ था कि जिस दिन मुझे लगेगा कि जिस दिन मैं हर चीज़ों से अंदर ही अंदर कर रही थी उस टाइम ही, लेकिन अब जब मैं सौघर में बहू बन बहू बनकर आई तो सबसे पहले मुझे यही लगा कि पहले जो ये बच्चे हैं इनको जगाना है, उसके बाद फिर महिलाओं को, और ये हो रहा है और ये करती रहूँगी, तब तक करती रहूँगी जब तक हजारों की संख्या में महिलाएँ और बच्चे जगकर इस सौगर में आकर खड़े होकर अपनी आवाज़ में जब बोलना शुरू करेंगे, तब तक मैं ये कार्य करती रहूँगी।
क्या नाम है?
रागिनी रानी यादव।
मधेपुरा ब्यूरो चीफ सविता नंदन कुमार की खास रिपोर्ट।